जैजैर सनीदेव मकरास के दोस्तों स्वागत है आप लोगों का आपके दैनिक रासी फल में मैं हूँ आचारिस के तिवारी दोस्तों हाजीर है आपका रासी फल लेकर बात करेंगे गुरुबार 17 अक्टूबर का दिन आपके लिए कैसा रहेगा तो आए रासी फल से पहले आ चार्स मिनट पर होगा आज के दिन चंद्रमा में रास में रहेगे चार बज़ के 20 मिनट साम तक उसके बाद में सरास में प्रवेस कर जाएंगे बात करेंगे आज के मुहुर्तों की ब्रहमा मुर्त रहेगा चार बज़ के 43 मिनट से पांच बज़ के 33 मिनट सुबह तक अब सुभे से लेकर साम तक बना रहेगा तो ये थे आज के सुमहूर्ट इन सुमहूर्टों में आप कोई भी सुब़ कार्यारम कर सकते हैं आज का राहू काल का समय रहेगा दोपहर बाद एक बज के 32 मेट से लेकर दोबज के 18 Lehr तक रहुकल के समय किसी विसुबह और अच्छे कारियों के सुरुआत नहीं की जाती है अब आईए जानते हैं आपके रासी फल के बारे में आज मकर रास के सितारे बताते हैं कि आपको आज नोकरी पेसा में समझदारी और धहरे के साथ काम करना होगा लालस से बचें क्यूंकि जल्दी और आसान तरीकों से धन कमाने के चकर में नुकसान भी हो सकता है पाजीवारिक जीवन में आज जीवन साथिक साथ आपका तालमेल बना रहेगा लेकिन इनकी सेहत को लेकर चिंता हो सकती है आपको आज बच्चों के साथ बेहतर पल बिताने का मोका मिल सकता है साथ ही आज आज आपको दोस्तों और सके समंधियों से मिलने जुलने का मोका भी मिलेगा किसी समारोह या अफसर पर कुछ ऐसे परिचित भी मिल सकते हैं जिनसे आप काफी समय से मिलने के बारे में सोच रहे थे आज मकर रास के जात्कों को भाग गिलाब दिलाएगा लेकिन धैरे बनाये रखना होगा आर्थिक मामलों में आपको आज लंबे समय के लिए निवेस करना चाहिए अगर आप प्रापर्टी में निवेस करते हैं या कि भविस में अच्छा और बड़ा लाब दिला सकता है पारिवारिक जीवन में आज आपको किसी दूर रहने वाले समंधियों से कोई अच्छी खबर मिल सकती है आपको आज किसी धार्मिक कारी में सामिल होने का मुका मिलेगा बैबाहिक जीवन में आपसी प्रेम बना रहेग लेकिन जीवन साथी के सेहत को लेकर भी थोड़ी परिसानी रह सकती है आज का दिन आप मधूर बानी से लोगों को प्रभावित करने में सफल रहेंगे साथी आज आपके द्वारा लिएगे फैसले ना सिर्फ आपको अच्छा लाब दिलवाएंगे बलकि आपके भविस को भी मजबूत बना देंगे अगर आप किसी स्वास्तामंधी समस्या से इस समय बरतमान समय में पेडित है तो आज आपकी सेहत में सुधार आने के संभावना भी दिख रही है और रोग प्रतियोधक छमता भी आपकी पहले से मजबूत स्थिती में होगी नोकरी वा ब्यापा के बीच आपसी प्रेम और सभाव बना रहेगा और जीवन साथी के साथ सम्मन्ध और भी ज़्यादा मजबूत स्थिती में होगे आज के दिन कारी छेतर में आपको साथधानी से काम करना होगा क्योंकि जल्दबाजी में नुक्सान होना भी संभाव है आर्थिक मामलों में आज का दिन आपका सामाने रहेगा कमाई के साथ खर्च का भी योग बना रहेगा आपको आज सरकारी छेतर के काम को हो सके तो टाल देना चाहिए क्योंकि यहाँ आपको परेसानी अधिक हो सकती है आज का दिन मकर रास के सितारे बताते हैं कि आज की दिन के आरम से ही आप सक्री नजार आएंगे और आप अपना काम समय से पूरा करने का प्रयास भी करेंगे क्योंकि आज आपके पराकरम का दिन है आर्थिक मामलों में आपको आज भाग अचानक ही लाब दिला सकता है आपका स्वास्त भी आज अनकूल रहेगा और जो लोग बीमार चल रहे हैं उनकी सेहत में भी आसुधार आएगा आपको आज सिक्षा की छेतर में भी अच्छी कामयाभी मिलेगी माता पिता से आपको पूरा सपोर्ट मिलेगा और धर्म कर्म के कार में भी आज आप इसे सुरूची लेते हुए नजाराएंगे आपके लिए सलाह दी जाती है कि किसी भी छोटे निबेस करने से बचें आप लब लाइफ में प्रेम और आपसी सद्भाव बना के रखेंगे आज की दिन असंतुलित खाना से थोड़ा बचने का प्रयास करें नहीं तो आपको दिक्कत हो सकती है मकर रास के दोस्तों लब लाइफ में प्रेमी के लिए समय निकालना होगा नहीं तो उनकी नाराजगी के लिए भी तैयार रहें आपको आज धार्मिक कारियों में भाग लेने का मोका मिलेगा आपको आज उपहार की प्राप्ती होगी और भाईयों से सहीयोग प्राप्त होगा तो मकर रास के दोस्तों ये था आज आपका रासी फल कल फिर से करें राज़ फल के साथ हम आपके साथ होंगे तब तक के लिए जैसनगी